एक बार फड़ा वट से चैट बॉक्स में चुड़ेंगे सभी और जल्दी से एक बार बता दो आज आज आपके साथ यह डिसकस करूगा और आपके साथ डिसकस करने के बाद यह सेंपल वेपर के अंदर देखेंगे यह कितना इक डिफिकल्ट है जल्दी से आज हो एक बार चैट बॉक्स में और बताओ फाइन है सब कुछ और वीडियो में बोल रहे हैं सब कुछ ठीक है स सर गुड़ीवनिंग सर गुड़ीवनिंग कुड़ीवनें अब लhãगा पकर नें पक्लाशस हैं यहां बढ़िया तरीके सेसं तो जरूर लगाना है चलिये हैं डाव हाग लब केना right Christian कि जड़ी से एक निन्य के लिएट करेंगे ताकि बच्चें जॉइन करने क्योंकि हम लेट है ना अगर हम लेट करेंगे सब्सक्राइब게 करेंगे लाइन आपना सवेच मारत हैं शवमी कर दो ने आ रहा हूं तुमारे घर पर फॉन चालाइक करने के लिए जैसे औफलाइं वने बच्चों के तिसलन वह झाली करते हैं पॉपारे हैं जेसे ले जैता हो पचीह स्रीड तो मैं जसले जिक पहले पूराना है लेघुH कि है जालो करें सुरूओ आओ फिर जल्दी से एक बार व्यूवर्स जुड़ चुके पहले कोशन और भाई मैं फिर बता रहा हूं यह सेंपल पर मैं नहीं सॉल कर रहा है यह सेंपल पर आप सॉल कर रहा होगे और आप मुझे बताओगे भी इनका अंसर क्या है मुझे पता है तुम लोगों हो तो छूप्त ग्रीघ समी कंडॉक्टर wsम क्योगों हमारे भी करेचंए गूरुप 13 गप 17 सेंब था कहा है przे क्रेंट मयह मनी पैसा-पैसा-पैसा दिख तरफ जल्दी से बताओं को है एंटरे अरे अरे बढ़िया बढ़िया mere di न है यह ग्रूप 15 एलिमेंट है यह बिचारा ग्रूप 15 एलिमेंट है अगर यह ग्रूप 15 एलिमेंट है इसका मतलब ग्रूप 15 एलिमेंट के बाद आपका एंटाइप सेमी कंडाक्टर बनने वाले आपका एंटाइप सेमी कंडाक्टर बनने वाले और अगर N-type semiconductor बनने वाले तो बताओ उसका energy band diagram कैसा बनेगा तो आपको यह पता होगा यह donor type impurity है यह कौन सी impurity है यह donor type impurity है और अगर यह donor type impurity है तो इस donor type impurity में जो हमारा energy band diagram बनता है वो कैसे बनता है सबको पता है नीचे वाला valence band नीचे वाला valence band और उपर वाला conduction band इसके अंदर कुछ electrons होंगे इसके अंदर यह तो semiconductor है ना इसके अंदर बहुत सारे electrons होंगे कुछ खाली holes होंगे और यहाँ पर कुछ एक electrons होंगे इसका donor energy level कहां लाई करता है अधिक दोनर energy level कहां लाई करते हैं कि एनर्जी बैंड डाइगराम का डोनर डोनर एनर्जी लेवल क्योंकि यह डोनर टाइप impurity है डोनर टाइप impurity मतलब मेरी तरह मतलब तुमारी तरह दान वी रहे जैसे तुम लाइक दान करते हो ना मिरको यह बीक में लाइक क्यों मांग रहा है यह वह यह बीक देने वाला इलेक्ट्रों ने कि पेंटाविलेंट तो है यह डोनर कंडाक्शन बैंड बहुत बढ़ियाद क्योंकि डोनर टाइप इंपरिती जोत्ति है यह लूसेली बाउंड होती है यह वह ब्रेक्वारी less energy as compared to the electron in the valence band so the donor energy level so the donor energy level lie just below the conduction band donor energy level lie below the conduction band donor energy level lie below the conduction band यह donor energy level कहां लाई करता है conduction band के नीच से यह याद होना चाहिए अच्छा फिर एक extra question इसके अंदर पूछ लेता हूँ यह बता दो acceptor energy level कहा होता है acceptor energy level where is the acceptor energy level इस केस में acceptor energy level कहा होगा अगर मुझे acceptor energy level बनाना है तो acceptor energy level कहां पे होगा where is the acceptor energy level near to the valence band above to the valence band कह सकते हो न valence band के उपर just above the valence band यहां पे आपका acceptor energy level होता है और जब आप trivalent impurity डालते हो न तब acceptor energy level होता है जो उपर लाई करता है उपर की दरफ लाई करता है above valence band बहुत बढ़िया चलो अब इसका answer इन्होंने क्या लिखके दिया as given in this statement antimony is added to a pure silicon crystal then a n-type semiconductor would be so obtained since antimony is a pentivalent impurity एक number इसका यहां तक मिल जाएगा और अगर इन्होंने energy level diagram of n-type semiconductor बनाया तो इन्होंने बताया donor energy level इसके थोड़ा सा नीचलाई करेगा इन्होंने सिरफ बनाके रख दिया आप थोड़ा सा explain भी कर देना आप इसको थोड़ा सा explain भी कर देना और देको rate rates कैसे divide हो रही है एक number यहां पे मिल गया एक number diagram का दो number मिल गया और इनके बीच के gap को क्या बोल जाता है energy gap इनके बीच के gap को क्या यह हमें answer मिल गया यह हमें answer मिल गया तो बात clear है क्या अच्छे से clear है यह बात बढ़िया से कैसे लिखना था हमने चली अगले question पे चलेंगे we'll move to the next question we'll move to the next question internal choice in this question we have internal choice in this question consider two different hydrogen atom the electron in each atom is in excited state is it possible for the electron to have different energy but same orbital angular momentum according to bore model justify your answer question difficult नहीं है अब इसमें choice करनी है आपको choice कैसे होती है बहुत simple सी बात होती है बहुत simple सी बात है दोनों question बढ़के देखलो जो लगे थोड़ा थोड़ा आत्ता है तो उसके अंदर attempt कर दो consider two different hydrogen atom different hydrogen atom लेने हमने the electron in each atom is in an the electron in each atom is in an excited state is it possible for electron to have different energies but same orbital angular momentum no why reason is no because angular momentum depend on n n h upon 2 pi and energy also depend on n energy also depend on n if the energy is different that means orbit is different that means orbit is different and if orbit is different the angular momentum if orbit is different angular momentum is different एंगुलर मोमेंटम इस डिफरेंट किलियर आगया समझ चलिए इसको पढ़ते हैं एक बार क्या लिखा? No, because according to Bohr model energy is minus 13.6 upon n square and electron having different energy will have a different value of n so their angular momentum will be different क्योंकि angular momentum का formula n h upon 2 भाई होता है जो चीज मैंने बोली ना जो चीज मैंने बोली और आपको अगर विश्वास तो मुझे पता है तुम्हार को होना नी मैं ये sample paper पढ़के नी आये हो क्योंकि इतना time मेरे पाथ आनी noon का session conduct कराना था उसके बाद खाना भी खाना था और just खाना लेके आपकी पिपिटी बना रहा था उसके बाद सीधा ही आगए class के अंदर तो भई जो बोला भई लिखा हुईनों ने भी cbcc वाले भी मेरी मान जाते एक अदा नमबर नो करने का अदा नमबर नो करने का और एक नमबर आदा नमबर फिर उसके बाद ये बताने का energy का formula क्या होता है पिर explain करने का और सात में angular momentum बताने का फामला ठीक है चलिए अब इसके बाद इसके पार्ट टू पर आजो justify और answer answer हमने justify कर दिया answer हमने justify कर दिया second part पर आओ ठीक है second part पर आओ answer तो पता ही है इसके अंदर second part में क्या दिया हुए explain how does photoelectric current and kinetic energy of photo electron in a photo cell will vary if the frequency of incident radiation is doubled but keeping the intensity same now if it if it the intensity is same if the intensity is same can you please tell what is the effect on photoelectric current photoelectric current पे यार favorite chapter होना चीए तुमारा ये अगर intensity बढ़ा ही है sir lack of confidence एक बार PYQ series लगा लो अपने confidence आजेगा हो कल के timing भी बता रहेंगे गुरू देब बता देंगे हां फिर्स पार्ट का अंसर क्या होगा photoelectric current is same photoelectric current is same because it is independent of frequency because it is independent of frequency because it is independent of frequency के independent है ठीक है एक बार चेक कर लेते हैं इन्होंने भी क्या लिखा हो है let me check the increase in frequency of incident radiation has no effect on photoelectric current because this is because the incident photon of energy increased energy cannot eject more than one electron from the metal surface क्या लिखा यार ऐसे भी लिख सकते हो this is because of incident photon of increased energy cannot eject more than one electron मतलब energy बढ़ाने से ये निया भी ज्यादा electron बार आजेंगे energy बढ़ाने से ज़रूरी निया भी ज्यादा electron बार आजेंगे देख रहा है भई एक simple सी बात आपको दिखरी होगी एक simple सी बात इसके energy पर क्या फरक पड़ेगा अब ही frequency बढ़ाने से kinetic energy बढ़े गिया कम होगी frequency बढ़ाने से kinetic energy बढ़े गिया कम होगी कानेटिक energy क्या होगी अच्छा graphical representation भी करने अगर आपको ये representation करना हो वह अगर फ्रिक्वेंसी के चेंज होने से current कैसे चेंज होगा तो ये इंडिपेंडेंट है ग्राफ विल भी लाइक दिस ये कोई चेंज नहीं होगा जितना constant current है उतना ही आता रहेगा फ्रिक्वेंसी के चेंज होने से ये चेंज नहीं होगा तो इंक्रीज होगा बहुत बढ़िया और एक बात बताना जड़ा एक बात बताना ये तो सबको पता है सेकिंड पार्ट में सेकिंड पार्ट में फ्रिक्वेंसी इंक्रीज होगी काइनेटिक इनर्जी इंक्रीज हो can I start this graph from origin क्या ये graph origin से शुरू कर दू state line origin से शुरू करूं क्या state line origin से शुरू करूं नई कहां से increase होगा after the threshold frequency threshold frequency increase करने के बाद इंक्रीज होगा threshold frequency increase करने के बाद इंक्रीज होगा after the threshold frequency the current will increase after the threshold frequency great answer great answer great answer बहुत बढ़िया चलिए ठोगो इस बात पर डोगो लाइक ठोगो बड़ावट से variation graphical representation भी लेक्या नहीं थी ना हमने इसकी graphical representation भी लिखनी थी ये लिख दी कुशन को ध्यान से पढ़ना ये छोटी छोटी चीजे छोड़ना मात सब पड़ा हुआ है ना सब पड़ा हुआ है ना सब दिख रहा है ना भी हमें सब आता है ना सारे कुशन पता है ना एक अद्दा कुशन तो आएगा difficult no doubt एक अद्दा कुशन आएगा difficult ठीक है दन विथ बोथ दी आंसर ना दिस एक कुशन अबर थी इसकुशन अबर थी ना now name the device which convert the change in intensity of illumination to change into electric current flowing through it मतलब अगर आप intensity change करोगे अगर आप intensity change करोगे you will get the electric current flow IV characteristics of device for different intensity state any two application of this device which convert the change in intensity of illumination to change into electric current light into electric current है सर फर्स्ट गराफ गलत है भाई सही है सही है जनाब सही है बिलकुल सही है टेंशन ना ले बिलकुल सही गराफ है टेंशन लेने की जूरूरत नहीं है अच्छा यह बता रहे हो भी वो threshold frequency के बाद increase होगा अच्छा यह यहां से ओके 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 यह origin से meet कर दिया गया sorry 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 यह origin से meet नहीं होगा यार यह origin से meet नहीं होगा यह threshold frequency के बाद current आएगा मान गई तुमारी यह threshold frequency के बाद current आएगा इस current is after threshold frequency solar cell intensity के change करने से name the device which converts the change in intensity of illumination मतलब यह आता भी more number of photons light बढ़ा रहे हैं तो light बढ़ाने से क्या होगा light के बढ़ने से क्या होगा electric to change in electric current flowing through it photo diode right photo diode solar cell नहीं है यार solar cell तो light energy को electrical energy में convert करता है और इन्होंने ते बोला सिरफ intensity change करनी है सिरफ intensity change करने को प्रेडिक्ट करना है अगर मानलो थोड़ी सी intensity चेंज हो रही है तो उसको प्रेडिक्ट कौन करता है भी इंटेंसिटी चेंज हो रही है question को ध्यान से पढ़ो which convert the change in illumination of light into electric current अगर वहां पर तो एक intensity की लाइट आ रही है उसको तो हमें convert करना है यहां पर यह आ रहा भी change in intensity को यहां पर किसमें convert कर रहा हो इलेक्ट्रिक करन्ट में convert कर रहा है the answer is photo diode the answer is photo diode बाकि हमारे पास answer है चेक कर लेंगे एक बार तो photo diode लिख लेते हैं जहां तक मिरको लग रहा है photo diode है I hope the answer should be photo diode अच्छा इसका graph कैसे बनता है अच्छा photo diode की forward by sing करते हो या reverse by sing photo diode की forward by sing करते हो या reverse by sing photo diode की forward by sing होगी या reverse by sing chat box LED वाले तो भाई तुमारा तो क्या ही कहें हम photo diode की हमेशा क्या की जाती है reverse by sing और इसमें यह बोला जाता है जैसे जैसे आप intensity बढ़ाओगे ना इसका reverse current increase हो जेगा इसका reverse current increase हो जेगा we have for I1 we have for I2 we have for I3 we have for I4 I4 is greater than I3 I3 is greater than I2 I3 is greater than I2 and I2 is greater than I1 so let me check the answer now this is VI characteristics this is VI characteristics हमेशा reverse by sing होती है हमेशा reverse by sing होती है एक बार like जरूर कर देना आर वीडियो को ये photo diode ये photo diodes are used to detect optical signal of different intensity by changing current flowing through it by changing current flowing through it when intensity of light changes there is a change in the current there is a change in the current and if there is a change in the current it will be easily detectable it will be easily detectable हाँ तो ये dark बिना light के जो current होता है जो थोड़ी बहुत thermal excitation की वज़े से thermal energy की वज़े से room temperature की energy की वज़े से जो current होता है that is called dark current उसे dark current बोलते हैं एक बच्चा पूसरा दा हाडवले लाउसर भाई ये तो cbsc को blame करना मुझे क्यों कर रहा है blame cbsc ने डालने अब क्या काम होता है इसका photo diode का भाई in detection of optical signal और in light operating switches in demodulation of optical signals optical signals ही लिख दिना यार और in speed reading of computer punch cards in electronic counters एक simple सी बात electronic counters देखे तुमने यार क्योंकि father साब की मेरे एक printing press एक छोटी सी उस printing press में क्या होता है whenever one paper get printed न यहाँ पे reading आजेगी one जब दूसरा paper print होगा तो दो तीसरा paper print होगा तो तीन चौथा paper print होगा तो फूर मैंने खुद देखिया वो machine तो यहाँ पे लगी होते एक photo diode यह photo diode एक sensor का काम करती है जैसी paper यहाँ से जाएगा वो sense करेगा एक reading बढ़ जेगी एक sense करेगा एक reading बढ़ जेगी पुठे पंगे लेने क्या था तो मेरे को आई यह भींगा mechanical engineering ऐसे मैं इंजीनियर ऐसे पंगे मैं अक्सर लिता रहता हूं देखता रहता हूं फिर जब वो खराब हो जाती है महां से भाग जाता हूं कल्टी हो लेता हूं ठीक है चलो एक जार लाइक कर दो फड़ा बचसे जल्दी से और इस में से कोई दो लिख देना लिखा हूँ है any two out of these or any other relevant application is correct आप लिख सकते हैं उसके अंदर दिमाग कराब करने वाले questions प्लीज है ही नहीं कोई क्यों करना है तुम्हारा तुम्हारा रादी का class इससे पड़े हो तुम्हारा दिमाग कैसे खराब हो सकता है वाइ फोटो डायोड is prefer in reverse bias क्योंकि माँपे minority charge carriers increase होते है न और minority charge के increase होने से माँपे reverse current easily detect हो जाता है माँपे minority charge का जो current है वो easily लिए डिटेक्ट हो जाता है क्योंकि वहाँ पर फ्रेक्शनल इंक्रीस जादा होता है चलिए यह बहुते यह बोलते इंची आट पुशन था और यह इंची आटी पुशन है तगड़ा तो इंची आटी कुशन है आज एक बच्चे ने मुझे इंस्टागराम पर एक विए कोचने की जूरत नहीं है ड्राइवन एक्सप्रेशन फॉर दी फ्रेक्वेंची आफ इंसेट रेडियेशन या रेडियेशन एमेटेड वेना हाइड्रोजन एक्टम डी एक्साइटेड आ फ्रम एनर्जी लेवल एंड टो न माइनस वान मतलब वह एंसे यार यह तो साफ प यह तो कितना एक डिफिकल्ट फॉर्मला है यह स्पेक्टरल सिरीज में हमने पढ़ा दा स्पेक्टरल कैसे पता चला यार इलेक्ट्रोन का डिफिकल्टेशन हो रहा है अगर इससे नहीं निकालना तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है अगर इससे नहीं निकालना तो मुझे कोई प्राद दिक्कत नहीं है एनर्जी वाले फार्मले से निकाल लो energy वाला formula क्या होता है minus 2 pi square mk square z square e power 4 upon n square h square इससे भी निकाल लो तो बात तो एक ही आईगी ना इसके अंदर common क्या आएगा इसके अंदर common क्या आएगा minus 2 pi square mk square z square e power 4 अच्छा hydrogen atom है तो hydrogen के लिए z तो 1 कर दो hydrogen के लिए z तो 1 कर दो तो e power 4 upon mk square और भाई कहां से वाप्पे सार है कहां से वाप्पे सार है अच्छा minus common लिए मैंने minus common ने लिया minus common लिया e to minus e1 कर रहा हूँ final energy level कितने n से n minus 1 तक वाप्पे सार है e to minus e1 करने और इसका final level कौन से n minus 1 वला initial level कौन से n वला तो n वले की energy positive हो जेगी और n- ओले की negative, भाई देखो, simple सी बात करता हूँ, यह हमार पास यह term बनेगी, अब मैंने क्या लिखा, why I'm taking initial as positive, तुम्हें यह पता है न, e2-e1 is equal to h mu होता है, e2-e1 is equal to h mu, इसको मैं h mu के बराबर कर देता हूँ, इसको h mu के बराबर कर देता हूँ, किस को यह formula पता है, that e2-e1 is equal to h mu, और e2 होता है final level, अगर final level को directly यहाँ पे put करता हूँ, the energy will be negative, final level कौन से n-1 वाला, final level कौन से n-1 वाला, तो n-1 वाला पीच से आएगा negative में, और initial level कौन से n वाला, तो initial level आगे आएगा, तो initial level आगे आएगा, जल्दी से बताओ, क्या यह यह पता लग गया, भाई इसके अंदर doubt clear है, तो आगे चलेंगे, वैसे n से n-1 पे आ रहे हैं न, higher level से lower level पे आ रहे है, energy emit करेगा, no doubt, कुछ गडबड़ है यार, कुछ गडबड़ है, वेट करो एक मिनट, एक मिनट वेट करो, एक मिनट, एक मिनट के लिए वेट करोगे, एक मिनट के लिए, इसमें गडबड़ है कुछ, मैं गलत लिख रहा हूँ, एक मिनट वेट करो, मैं कुछ गलत लिख रहा हूँ, एक मिनट के लिए, यह higher वाला e2 होते हैं, lower वाला e1 होते हैं, और e2 minus e1 h mu के बराबर, यह हमारे पास सब को पता है, यह हमने frequency condition में पढ़ा है, भाई माफ कर देना 2 मिनट के लिए कुछ गलती होगी हो तो, माफ कर देना गलती होगी हो तो, ए एक मिनट के लिए माफ कर देना, ठीक है, भाई, e2 higher level e2 होते हैं, और lower level e1 होते हैं, सब जानते हैं, जब electron यहां से transition करते हैं, तो यह photon की form में energy निकालता है, तो यह photon की form में energy निकालता है, सब जानते हो, e2 minus e1 is equal to h mu, सब जानते हो, भाई, e2 का मतलब higher level, higher level के लिए, जो हम पहले उल्टा बता गया था, really sorry पहले उल्टा बता गया था, ठीक है, माफ ही दी जाएगी, और मुझे पता है, मेरे प्यारे बच्चे हैं, मेरे को माफ कर देंगे, e2 की बात, अगर e2 की बात कर रहा हो, e2 negative है, e2 negative है, और जब e1 की बात करूँगा, e1 positive हो जेगा, तो i2, m, k2, z2, k2, z2, e4, upon me, h2, upon me, h2, और into में क्या बचेगा, 1 upon n1, n-1 का square, और minus 1 upon n2, minus 1 upon n2, जल्दी से एक बार चैट बॉक्स में, मैंने e2 को negative करा, e2 को negative करा, और e1 को positive करा, e1 को positive करा, जल्दी बता हो भी, जल्दी, समझ आ गया के नहीं? सर, minus का आ गया? जनाब अगर इसके आगे minus लगा दोगे, तो minus minus plus हो जेगा, e1 वला plus हो गया, e2 वला negative हो गया, ओ भाईयो, सुनो, e2 में n है न, e2 के लिए n की value n है, तो n वला negative कर दिया, e2 negative है, क्योंकि यहाँ पे negative sign है, e1 वला पहले ही negative था, तो यह negative यहाँ पे करूँगा, तो plus हो जेगा, basic mathematics है, और भाईयो वाली अरकते मत करो, सॉरी भाईयो वालो, माफ कर देना, ठीक है, तो hc by, सारी, frequency निकालनी है न, तो frequency किसके बराबर होजेगी, 2 pi square, mk square, z square, e power 4 upon h cube, e power 4 upon h cube, how e2 negative, है भगवान एनर्जी में negative होता है, यार तुम्हें formula नहीं बताया क्या किसी ने, तुम्हें formula नहीं बताया क्या किसी ने, ठीक है, ठीक है, ठीक है, हाँ, मुझे पता है, मैंने बाईयो वालो की बेस्ती कर दी है, lcm ले लो यार, भाई, मैं, मैं तुम्हार को ये चीज नहीं समझा पाऊँगा, ये मेरे लिए बहुत difficult है, मैं माइनस प्लस सिखाना, मैंनस प्लस सिखाना बहुत difficult है, अब lcm लेना काऊँगा, सर्य, lcm कैसे आया, इसको करते हैं multiply, multiply का मतलब एक साथ जोड के रख देंगे, जोडा बना देंगे इनका, और ये इदर multiply, ये n square माइनस n माइनस 1 का whole square, चालो, whole square खोलो, 2 pi square m k square z square e power 4, अपोन में h cube, और इसका whole square खोलेंगे, n square माइनस n square, माइनस 1, प्लस 2n, divided by n square, into n माइनस 1 का whole square, class morning में continue करना हमें नीन्द आ रही है, अब तुझे क्या ही जवाब दूँ, इस बन्दे को क्या नाम दें, 2 pi square m k square e power 4, अपोन h cube, into में 2n माइनस 1, अपोन में n square, into में n माइनस 1 का whole square, अब यार इन्होंने क्या बोला हूँ है, also show that for the larger value of n, अगर n बहुत बड़ा है, अगर n बहुत बड़ा है, तो इसकी frequency, classical frequency के बराबर आजेगी, इसकी frequency, classical frequency के बराबर आजेगी, ओए, एक बात सुन लो, जो ये रो रहे हैं न, 13.6 वाला formula यूज़ कर लो, पहले तो ये पिटेंगे, क्योंकि हमें इसको प्रूफ करना, ये classical frequency के बराबर है, फिर कैसे करोगे प्रूफ, फिर कहाँ से लाओगे प्रूफ, फिर विशाल सर की याद आएगी, सर ऐसी कर लो, सर एटन चेप्टर से question बता दो, भाई मेरे पास कोई guest paper में और ना मैं 200 रुपे का बेट सकता हूँ, तीक है, कोई guest paper किसी के पास नहीं होता, जितना पढ़ सकते हो पढ़ लो, जिन्दगी में यही मांगते रह जोगे, भाई, एक बात बताई हो जड़ा, मेरी ना नोकरी लग रही है, तू बता दे यार, नोकरी करूं के ना करूं, ऐसा कोई guest बता दे, जिससे जल्दी नोकरी लग जाए, ऐसा कोई guest बता दे, जिससे जल्दी जॉब मिल जाए, यार तुम तुम्हारा दिमाग खराब है थोड़ा सा यह बताओ अगर ऐसे पता लगने जत्ते भी गेस पेपर हद करते है तुम लोग हद करते हो if n is very large if n is very large ठीक है अगर n very large है तो 2n-1 यह 2n के बराबर होज़ेगा सर यह कैसे इस 1 का तो कोई मतलब ही नहीं रहेगा जैसे उस गेस पेपर का कोई मतलब नहीं है इस 1 का कोई मतलब नहीं है इस 1 का कोई मतलब नहीं है ठीक है और ऐसी n-1 का whole square किसके बराबर होजेगा n square this is equal to n square तो भाई frequency will become equal to 2 pi square m k square e power 4 upon में h cube और into में क्या बचेगा 2n upon ये भी n square के बराबर और ये भी n square के बराबर ये 1 हट जाएगा ये 1 हट जाएगा तो भाई इस n से n cancel out इस n से n cancel out ठीक है तो frequency will become equal to 4 pi square m k square e power 4 e power 4 क्योंकि ये 2 into 2 4 हो गया अब उन में n cube into h अब यार classical physics में classical physics मतलब atoms की बात कर रहा हूं atoms पढ़ा ना atoms atoms में frequency निकालनी हो तो one upon time period one upon time period का मतलब time होते है distance upon speed और circular path में distance होते है 2 pi r और speed होते है v और आपने हर चीज का फार्मला पढ़ा है आपने radius का फार्मला पढ़ा था n square h square upon 4 pi square m k z e square 4 pi square m k z e square ते लो z तो हटाई दो 4 pi square m k m k e square और velocity का फार्मला भी पढ़ा था velocity का फार्मला था 2 pi k z e square upon n h 2 pi k z e square upon n h एक 2 से 2 काट देख pi से pi काट दो उपर ले जाओ frequency बिलकुल as it is आ जाएगी 4 pi square m k square z square यह z तो हटाई दो e power 4 upon n cube h cube अच्छा यह तो h cube था sorry this is h cube upon n cube h cube लो भई यह भी तो भई आगे थी classical physics की यह प्रिक्वेंसी भी यह थी यह प्रूब करना था यह था तगड़ा question और मैंने आपको फिर बोला था यह तगड़ा question कोई भी difficult question ncrt का होगा and this is an ncrt question this is an ncrt question this is an ncrt question और यह भाई साब मतलब क्या करना चाहते हो इतने में खतम कर दिया और अगर हम इतना लिखाएंगे न तो number नहीं देंगे हम नहीं देंगा number cbsc वाला यह बुलेगा सदीके में हाफ लाइक क्यों आएंगे यार वो स्लेबस में ही निया तो क्यों आएंगे हावी explain with a proper diagram how an ac signal can be converted into dc pulsating form में with a output frequency as double the input frequency using a pn junction डायोड अच्छा यह कौन से rectifier की बात कर रहे है फुल या हाफ पे रेक्टिफायर यह कौन से rectifier की बात कर रहे है यह कौन से rectifier की बात कर रहे है यह फुल वे रेक्टिफायर की बात कर रहे है क्योंकि क्या बोला कैसे पता सर आपको आपको ग्यानी हो अंतर्यामी हो आपको पता चल गया अरे यह डबल बोल रहे हैं है यह डबल इंपूट फ्रिक्वेंसी अगा बोल दाा सेम फ्रिक्वेंजी तो ब ऑर यहाफ रेक्टिफायर और अगर डबल फ्रिक्वेंसी है तो मालनले ते फुल बेक्टिफायर तो यहसे एक बनेगा input फिर बनेगा primary windings फिर बनेगी secondary windings और फिर आएंगी दो diode पहली diode और फिर दूसरी diode ये दोनों diode के बाद लगेगा एक resistance with the help of central tap T और pulsating form में चाहिए तो there is no use of a filter circuit there is no use of a filter circuit ठीक है अब यार इसको explain कर देना जरा थोड़ा बहुत अपनी तरफ से अंगरेजी मार देना इसके अंदर थोड़ी अंगरेजी लिख देना फाल्तु फाल्तु लिख क्या हो यार मैं लब इतना भी फाल्तु ना लिखना नेको जैसे इन्हों ने लिखा ऑजंक्सिन डियोड अलो नेको पास अच्छे इसका प्रिंसिंबल भी पूछम अयंगे बब스를पन सत्म चलो अगर इन्पुट ओपन ये आगर इसका इंपूट वेफ़र्म एसी है तो आउटपूट वेफ़र्म क्या आएगा तो इसका आउटपूट वेफ़र्म क्या आएगा सिरफ एक डारेक्शन में चलिए ठीक है अंगरेजी का पेपर दे रहे हुआ है सबसले ना जो आता है लिखाओ बट ज्यादा भी मतलिक या ना English में तो शुरू ही हो जाते हो यहां शुरू नहीं होना है चलो diagram बनाना था output input waveform बना दी फिर इन्होंने ये फल्टू की लिखा हुए वैसे इसका principle तो पता है ना इसका principle क्या होते दूरिंग forward byacing तो वह current देगा diode लेकिन reverse byacing में नहीं देगा Central tap बना रखें, diode बना रखें, resistance बना रखें इन्होंने bear लगा है हमने अंदर लगा दिया लगाना तो tap के series में है ना tap के series में तो लगा दिया टैप के साथ लगाने तो लगा दिया और ये input waveform और ये output waveform एक भी बना दोगे तब भी काम चल जळेगा, तब भी दोनों भी बना दोगे, तब भी पूरे number मिलेंगे, तब भी पूरे number मिलेंगे, आई ये अगले question पे, भाई ये question कहीं बार करा चुकाँ, ठीक है, दुबारा कर बताओ बोल रहा हूँ difficult question is compulsory है यह लिखवा के लिए जो कोई ठीक है चलो बड़िया अब कराना तो नहीं दुबारा कर लोगे ना पहले वाली वीडियो से मतलब यार बोलते में यहती गेस पेपर मिलेगा यार सबको पता है यार इतनी किताबें हुई है यह देखो मैं दिखाता हूं दुबार रुगों यह एक पहली यह किताब दूसरी पता नहीं कितनी किताबें सबको गेस पेपर पता है यार यह कोशन तो भाई करा चुका हूं इसको जाके वहां देखो यह तुम्हारी पनिश्मेंट है क्योंकि तुमने पी वाई क्यूज नहीं देखे तो मैं यह कोशन दुबारा नहीं करा रहा हूं मैं यह कोशन दुबारा नहीं गरा रहा हूं ठीक है चलो आओ फिर अच्छा यह तो सल्यूशन आ गया सरम तो रट के चले जाएंगे और यह जो सी बीस से ना बड़ी मलब ऐसे एक यहां पर मैं बोल नहीं सकता बेकार चीज़ है यह कमेशा कोशन पलड़ देती है ओ भाई डिफाइन वेफ़रंट हमारा फेबरेट कोशन अब देखो यार मुझे जैन्मनली बता दो मैंने आपको बोला दो कोशन डिफिकल्ट है मानता हूं पहला यह कोशन डिफिकल्ट था क्लासिकल फ्रिक्वेंसी की फॉर्म में बताना था न्सी आर्डी है और दूसरा कोशन यह वाला डिफिकल्ट है थोड़ा सा जो न्यूक्लियाई का है था यह जो न्यूक्लियाई का कोशन है यह डिफिकल्ट है यह भी न्सी आर्टी है तो यह हमारा गेस पेपर फ्री का यह जो चीज गलत है तो भाई उस को अलत को हम सपोर्ट नीं खरेंगे क्या को इम्लेकों को आठ्वी पार होने वाली है वालत तुमीं इंडिपेंडेंट हने वाले तो 18 साल यह सब्सक्रार को सब्धार ने वाले और कमाल करते वाह दश Adri Team leaders मतलब क्या है यार उसका कोई मतलब तो होना चाहिए पी वाई क्यूज लगाओ एंसी आटी लगाओ दाट्रेज आगे स्पेपर जो डर है ना उसका फाइदा उठाया जा रहा है कुछ बच्चे तो लेह लेंगे डर में जिनोंने नहीं पड़ा होगा मैं भी निकाल रहो रहा हूं कल मेरा सेंपल पेपर आ रहा है कौस्ट है 25 सो रुपय रुपीज 25 सो रुपय है बत दोने ले लिया मेरा तो यार पूरे दिन की कमाई होगी बस और क्या है और है यह बोल दो हुआ यही पेपर आएगा यही वळा आने वळा है पेपर टाइटल तो डालना हमने इतने सब्सक्राइबर पर जो हम भी ले रहें भी दो बच्चे तो खरीद दी लेंगे define wavefront, draw the shape of reflected wavefront when the plane incident wave undergo reflection from optical denser medium to rarer medium hence proves snail's law of reflection भाई सबको पता न, wavefront क्या होता है, define wavefront, it is the continuous locus of all the particles which are vibrating in same phase, continuous locus of all the particles which are vibrating in same phase, which are vibrating in same phase और इसके बाद मैं ये derivation दो important बोल रहा हूँ, ये जो important derivation है न, वही मालों एक दो medium है और यहां पे एक plane wave front आ रहा है, एक plane wave front incident कर रहा है और यहां से light आ रही है, इदर से भी perpendicular light आ रही है, जितने में B वली light C तक पूंचेगी, A वली refract के D तक पूंचेगी, इसको join करोगे secondary wave front, snail slow proof करने, snail slow proof करने, कर लोगे, आसानी से हो जाएगा snail slow proof, आसानी से snail slow proof हो जाएगा, nuclei सुबह हो चुका है, अगर नहीं देखना session तो हम कुछ नहीं कर सकते न तुमा, अपना हमने session तो देखना नहीं nuclei करा दो, कैसे करा दो फिर, अच्छा यह questions यार मेरे कराने के नहीं है, draw a ray diagram for a compound microscope for the final image at least distance of distinct vision, अब देखो इस question में क्या है, इस question में, मैंने यह वाला question solve करवा रख है, कुछ बच्चे बोल रहे थे सर, यहाँ पर बहुत प्यारे-प्यारे से बच्चे जो बोल रहे थे सर, इसको ना least distance वाले के लिए भी करा देना, तो करा देते हैं, denser to rarer है, अच्छा कोई बात नहीं, denser to rarer है तो away from the normal bending कर देना, ओ, sorry, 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 this is from denser to rarer, away from the normal bending करके इनको जोइन कर लेना, really sorry, पहले बले में तो क्या, draw a ray diagram of compound microscope for the final image at least distance, अब इसके second part में क्या है, इसकी magnification बतानी है, अब देखो, उपर अले part में दे रख्या है least distance, उपर अले part में अगर least distance दे रख्या है, यहाँ भी given है when the final image is formed at least distance, तो भाई इसके अंदर क्या formula यूज़ करना है, total magnification is 30, total magnification is 30, focal length of objective is 1.25 cm, focal length of eye piece, eye piece की focal length कितनी है, 5 cm, और क्या करना है, how will you set up a compound microscope, tube length निकाल ली है, when final image is formed at least distance, that is VO plus UE, VO plus UE निकालना है, VO plus UE, answer भी रट गे हैं बच्चों को ऐसे ऐसे बच्चे है, magnification का formula VO upon U, 1 plus D upon FE, तो यहाँ से अगर देखा जाए, तो यह 30 दे रख्या था, this is VO upon U, और यहाँ से 1 plus D, D की वेल्यू 25 और F की वेल्यू, sorry, D की वेल्यू 25 और F की वेल्यू 5, so this will be 6, sorry, 5 हो जाएगा, total 6 हो जाएगा, 30 is equal to VO plus UE divided by into में 6, so this will get cancelled out, VO by UE is equal to 5, so VO is equal to 5 times of UE, as the objective, as the objective form a real image, यह real image बनाएगा, तो objective के उपर आपने क्या करना, till lens formula लगा लेगा, objective के उपर थिल लेंस formula लगा लेना है, शुबम की super chat of rupees 20, thank you for your time, who is this, अमन्चर्मा, मेरे कोई कह रहा था ना, यार किसी और को कह रहा है, 1 by V minus 1 by U is equal to 1 by F, 1 by V minus, या plus 1 by U not is equal to 1 by F, क्योंकि object distance इसका negative होगा, image distance positive होगा, and V not is 5 times of U not, V not is 5 times of U not, ठीक है, और 1 by 5 common, 1 by U O, sorry, 1 by U O common, और 6 by 5 बचेगा, और इधर focal length को 1.25 put करूँगा, तो ये 100 by 125 होगा, ये cancel out होगया, U O will become equal to 6 by 4, this is 1.25, और अगर 1.5 इधर put कर दूँगा, V O निकान ले के लिए, तो V O किसके बराबर होजेगा, V O will become equal to, V O will become equal to, that is 5 times of 1.5, that is 7.5, एक बर मैं चेक कर ले, तो ये बार सही जा रहा हों के नहीं, अप्रोच सही है के नहीं, अद देख लो भाई, तुमारे सर का विल्कुल आंसर सही है, 7.5, 7.5, D को हमेशा 25 ले सकते हैं, अगर कुछ गिवन नहीं है, तो 25 ले सकते हो, और कल के सेशन्स के लिए रेडी रहना, कोई excuse नहीं चाहिए तुमारा, सारे PYQs लगाने हैं, कितने बजे, टाइम बता देंगे यार, अमन की सुपर चैट आप रुपीस 40, यू आर दे बेस सर, तांक्यू, तांक्यू, तेरी सुपर चैट से ज़्यादा तेरी तारीफ हमाए पसंद है, चलो यार, UE निकाल लेना, IP के उपर लगागे, IP के उपर फार्मला लगाके न, UE निकाल लेना, और वो फार्मला क्या होगा, 1 by V minus 1 by U, या तो आपको simple पता होगा, यार, लगा लो, सीधा ही लगा लो, is equal to 1 by FE, या 1 by F, image distance minus D के बराबर, क्योंकि पीछे की तरफ बनती है, और object distance उसका UE के बराबर, और focal length उसकी 5, तो minus 1 by 25, plus 1 by UE, is equal to 1 by 5, यह माज़ेगा इसका 25, और यह 5 plus 1, तो UE is equal to 25 by 6, 25 by 6 का मतलब 4. कितना, 4. कितना, 4. कितना, 1.7, 4.17, और tube length निकाल ने थी, 7.5, 7.5 यह न, 7.5 plus 4.17, so this is 11.67, कहीं बच्चों का यह doubt आ रहा था, कितने बज़े तक class चलेगी, तो कुशन देख लेते कौन से पे, 8th कुशन पे, 4 कुशन और हैं बस, 12 आई तो कुशन करने, draw a ray diagram of astronomical telescope, for a final images to form at infinity, you can do it yourself, you can do it yourself, यह तो भाई घोल के पीलो, prism, optical microscope, फिर guest paper दे रहा हूं, microscope, microscope, telescope और prism में से एक कुशन expected है, देख रहा हैं यह free में बाट रहे हैं हम दो, free में बाट रहे हैं, ठीक है, micro optical instrument, that is मतलब prism में से, और microscope, telescope में से, एक question आप कहा आना ही आना है, चालो, इस small telescope has a objective of focal in 140 cm, an eyepiece of 15 cm, find the magnifying power of a telescope for viewing distant object, when final images at the total, sorry, the telescope is in the normal adjustment, अच्छा, normal adjustment का मतलब होता है, the images at infinity, the image is at infinity, ठीक है, तो first part में images at infinity, अगर image infinity पे है, तो माइनस नहीं भी लगाते है, तो FO by FE होता है, तो 140 by 5, that is 28, that is 28, and the final image is formed at least distance, then the magnification is, इस situation में जो magnification होगा न, इस situation में जो magnification होगा, that is FO by FE, 1 plus FE by D, 1 plus FE by D, that is 140 by 5, 140 by 5, 1 plus, 5 upon, 25, 140 by 5 into 6 by 5, अब तुमारे हवाले calculations आती हो, अब तुमारे हवाले calculations आती हो, इन्होंने negative नहीं लगा रखा, तो हमने भी नहीं लगाना, इन्होंने negative नहीं लगा रखा, तो हमने भी नहीं लगाना, प्रसांत राजपूत की सुपर चैट आफ रुपीज पहले और भी किसी कि आई है क्या ओहो ओहो दो मिस होगी शिवम शर्मा की सुपर चैट आफ रुपीज 20 शुबम की नूर्स अप्लूर कर दीजियो आप्टिक्स के बाद वले प्लीज कहां पे रेगुलर क्लासे के क्या य सब्सक्राइब भी 40 वेज़े हैं ठीक है ठीक है स्किम्मी आदम यह सारे के सारे तुम है कल कर शेडियूल ब्रेक मत करना भाई यह देखा आज जोड के रिक्वेस्ट है जैसी जैसी मेरी तबेत रहेगी वैसे मैं चलूँगा माल लेयर मैं ठका हूए हूं और ऐसे भायो ब हलका है हुआ है कि हमारे 5 की मिल जाती है तो झाल तो टेरे यहांने में खर्चा भी लगा इस पैट्रोल भी तो लगेगा कि है कि मैरे औरabout बान नान वह कितनी आक्टिंग करते हो से मां का इस यक्टिंग का फैसा भाई इस एक्टिंग के वीडियो लाइक कर रहे हो या आओ तुमारे घरब तो तुमने चाहे भी नी पूछनी ना कॉफी पूछनी ना चाहे पूछनी चल बार से निकल दू अपना लाइक ले और निकल चलो लाइट ऑफ वेवलेंट टू थाउजन अंस्ट्रॉम फॉल्ट ऑना मेटल सर्फेस ऑफ वर्क फॉंक्शन 4.2 एलेक्ट्रॉन वोल्ट ठीक है जी ठीक है कोई बात नहीं अब इसके लिए क्या करना है पहले वेवलेंट दे रखी है ना आँख बंद करके एनरजी निकालनूँगा एलेक्ट्रॉन वोल्ट में 2000 आंस्ट्रॉम में एस इएकुल टू ह्म्यू करके और म्यू किसके बराबर होता है c by लाबडा करके यह होता है 6.63 an poi 10 आभर माईनस 3 यहोता है 3 इंटू 10 आभर 8 और लाबडा है 2000 इंटू 10 आभर 2 आपर-10 सर यह कैसे भाई यह уstäल आगे आंस्ट्रॉम अठाके 10 रेस्ट पावर माइनस थेन आगता है मिटर में ठीक है यह तो एनर्जी आई है जूल में इसको 1.6 इंटो 10 रेस्ट पावर माइनस 19 से डिवाइड कर देना सब्सक्राइब करने के लिए जिसकी चलो आओ इदर तुमारा शेर तुमारा सपोर्ट हमारे लिए काफी है सूपर चैट की कोई जुरूरत नहीं है अगर आप नहीं हो रहे है तो छोड़ दे प्रडाई पे ध्यान दे पैसे का लालत बाबु भहिया पैसा देखते ही जिरो कम काट दी और ये 10 रेस्ट पावर माइनस 29 बचेगा और नीचे 10 रेस्ट पावर माइनस 29 ये तो कैंसल आउट कर लो कि सर मेरे से selब्ट लगा के रख कल तक उसके बाद प्पि वाई क्योज लगा या मेरे साथ फिर जा सुबह तक सारे लगा कर रेखना के लगू पर पादा चले कोई फोन्न कर रहा हो किसी को के लकुलेट कर रहीं धेख लो गैलकुलेटर रहे हैं शक बहुत करतें दो शक्क्राइब ने तो दूब यह 6.21 अग्छ अग्छ में कौन सा फोन में केलकुलेटर में रहाए तो मैं कौन सा पर दे रहे हो तुम लोग कर रहा क्लकुलेटर सर आपने वान चॉट में टेलिस्कॉप नहीं पढ़ाया पार्ट तू में देख सब पढ़ाया है कि अगया है कि अगया है कि अगया है कि अगया है उठा ले उठा ले मेरे को उठा ले बगवान के रहे डिस्तिंक्ट वीजन और इंफिनिटी का डायगराम अलग होता है यह जाए गया नई भाई सेम होता है अलगी है यार कॉमन सेंस इस फाइंट इनर्जी अफ्ट एस एलेक्ट्रॉन इंधी फ्रॉम दी सार्फेस वट विल्वीडी चेंज इन अनर्जी अफ्ट इमिटेद इलेक्ट्रॉन इप इंटेंसिटी अफ लाइट अग्या तीनों पार उन्ते तो मजाग जादा कर लिया लेकिन चलता है थोड़ा बहुती है और चिल मार के कल बढ़िया से पढ़ेंगे ना तो 2.01 इलेक्ट्रॉन वोल्ट आ रही है तो 2.01 इलेक्ट्रॉन वोल्ट आ रही है टोटल एनर्जी दो पार्ट में यूज होती है टोटल एनर्जी दो पार्ट में यूज होती है नाव इन्होंने क्या बोला वाट विल भी दी चेंज इनर्जी ऑफ दी अमिटेड इलेक्र एक है तर बेल्यू गिवन होगी क्या कि सक lev Your 컨ौठ इस यह सारा कुछ तो given work function given wavelength given एला तो आपने kinetic energy निकाल दी सविये बठाओ intensity बढ़ाने से क्या फ़रक पड़ेगा सेम रहेगी क्योंकि intensity to wife energy बढ़ाती ही नहीं सेकींड पार्ट में क्या रहेगी सेमगी देर is no change in the kinetic energy because kinetic energy is independent of intensity because kinetic energy is independent of intensity सब जानते हो तुम्हार को पते है अगर wavelength change नहीं तो energy change नहीं होगी तो energy change नहीं होगी इसका part number c क्या बोल रहा है if the same light falls another surface of work function 6.5 यह क्या यह तो जुकेगा बाई क्यों जुकेगा क्योंकि इसका work function ज्यादा है और इसकी light की energy कम है no photoelectric emission is possible no photoelectric emission is possible light will not emit because work function is greater than the energy of is greater than the energy of light is greater than the energy of light no change no no नहीं होगे नहीं होगे मैं नहीं होगे अब इसका answer पढ़ लेते हैं अरे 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 देखो इन्होंने हमने exact calculation कर यह यह गपला कर गए हैं लेकिन हमने गपला नहीं गड़ा the energy of emitted electron does not change depend on intensity of incident radiation hence the energy remains constant for this function as the energy of light is 6.2 is less than the work function so there is no photoelectron for no photoelectrons are emitted no photoelectrons are emitted how we are like a sunbe the focal length of a convex lens made up of a glass is 1.5 is 20 meter what will be the new focal length when placed in a medium of refractive index 1.25 is focal length positive or negative what does it signify आसान कुछन है AR में focal length कितनी है AR में focal length कितनी है इसका refractive index 1.5 यह 20 दे रखी है तो अगर AR में है तो lens maker formula याद है न 1 by f is equal to mu2 minus mu1 upon mu1 सर आपको कैसे पता lens maker निकलेगा तो भाई refractive index और focal length को एक ही formula relate करता है भगवान ने और कोई formula ने बना है इसको relate करने वाला तो 1 by AR में कितनी है 20 1.5 minus 1 upon 1 into में कौन सा lens है इसको तो छोड़ो इसका तो कोई role ही नहीं है lens है भी या नहीं है हमारा कोई मतलब नहीं है convex है या concave है हमारा कोई मतलब नहीं है ठीक है और भाई अगर medium में निकालना हूँ medium में 1.5 minus 1.25 divided by 1.25 अब यार इसमें एक बच्चे का message पढ़ रहा था मैं इंस्टा में सर यह mu2 और mu1 confuse करता है कौन सा किसका है इस case में तो mu2 हमेशा lens कर रहेगा और mu1 हमेशा medium कर रहेगा mu1 हमेशा medium कर रहेगा ठीक है इंटु में 1 by r1 minus 1 by r2 1 by r1 minus 1 by r2 खचक सवड़ा तो divide कर दो divide कर दो तो medium की focal length upon 20 is equal to 0.5 divided by 1 whole divided by 0.25 divided by 1.25 ठीक है यह cancer out होगे 1 by 5 यह 5 उपर चला जेगा तो medium की focal length upon 20 is equal to 2.5 के साथ multiply 50 RER मेरी answer चेक घपलम ओए फिफ्टी फिफ्टी यह बात पचास सेंटिमेटर पच्चास तोला सॉरी संजदत की हाथ मा आगी थी मेरे फिफ्टी सेंटिमेटर इस फिफ्टी सेंटिमेटर इस focal length positive और negative और medium में डालने के बाद क्या हो गई medium में डालने के बाद focal length बढ़ गई में डालने के बाद focal length बढ़ गई पहले 20 यह पचास हो गई पहले 20 यह पचास हो गई इस पॉजिटिफ साइन फोकल लेंद इस डाट डी कन्वेक्स लेंस तेल कंवर्जिंग इन गिवन मीडियम सर आज फॉर्म में सर का गला ठीक होता तो सर फॉर्म में ही होते हैं सर ने आज classes दो बज़े से लेके लगातार अब दस बज़े साड़े ग्यारा होगी है लगातार सर क्यूं दस बज़े क्यूं आज तो 12 बज़े से class चल रही है है तुमारी यूट्यूब पर भी तो class थी बारा बज़े से लेके बारा बज़े तक बारा घंटे से लागातार a1 काम चल रहा है और देख लिए हो energy देख रहा है energy और यह energy पता है का आती है इसका reason पता है कि अन्याजर मत लगाना मैं फिर बता रहा हूं इसका reason तुम लोग हो एक बार और explain कर दो भाई इसे बोलते है lens maker formula यह होता है air में दे रखे 20 अगर air दे रखे तो यह mu1 1 होगा और medium में निकाल लिए है medium में निकाल लिए तो medium का reflective index 1.25 और रेडियस तो चेंज होना नहीं रेडियस तो चेंज होना नहीं ठीक है अगर डिवाइड करूंगा तो यह cancel out हो जेगा और फिर इसको डिवाइड करके answer निकाल लिया चलो अगला question कौन सा है अब हाँ 11th question पर आ गए हम 11th question पर आ गए name the EM wave which are suitable for radar navigation in right there range of frequency बोलना जड़ा radar system of aircraft navigation कौन सी wave यूज होती है यह तो सब करा रखा है और मैंने तुम्हार को यह भी NCRT question है NCRT यह भी NCRT है दोनों NCRT है शायद यह वाला तो पता नहीं मुझे ध्यान नहीं है लेकिन अगले वाले दोनों पाट NCRT है microwaves होती है microwaves these are microwaves radio waves वाले पिटने वाले हो और इसकी frequency range 9 to 12 frequency range पुछा है ना 10 raise to power 9 to 10 raise to power 12 hertz 9 to 12 भी होतता है ना कर लेंगे चेक if the earth if the earth does not did not have atmosphere would it average surface temperature be higher or lower lower लगाई दी नज़र अरे भाई अगर atmosphere नहीं होगा तो light को absorb कौन करेगा और अगर heat absorb नहीं होई तो temperature बढ़ेगा कैसे and EM wave exert pressure on the surface of it मुझे नहीं पता सिदा सिदा formula में पता है microwave are suitable for radar system और 10 raise to power 8 से 10 raise to power 11 मैंने 9 से 12 लिख दी कोई दिक्कत नहीं सही है if the earth did not have any atmosphere then there would be absence of greenhouse effect महाँ पे कोई greenhouse effect नहीं होगा बता है ना सबको बता है अपने हो एंग डिंटिकल अचा इडिंटिकल स्लिट है दे इंटेंसेट्ission अप्र छेंट प्लेस तुर असट तो ये करने हैं, एडिफर का अंचास्रीट अडिये लिए लिसेटंड यू जै वग्रत शिर्ल-गल्व बीव साहॉन जीनंटब करने हैं, वही maximum intensity का formula होते है under root of i1 plus under root of i2 का whole square और minimum intensity का formula क्या होते है under root of i1 minus under root of i2 का whole square ठीक है अब इन्होंने बोले दोनों intensity बराबर है i1 i2 दोनों i0 के बराबर है if I put i1 i2 equals to i0 this maximum intensity will become equal to root i0 plus root i0 का whole square this will be twice of root i0 का whole square the answer will be 4i0 maximum intensity will be 4i0 और minimum intensity के लिए put करेंगे दोनों का बराबर the answer will be 0 that means the intensity vary between 0 and 4 times the intensity of any light अच्छा intensity distribution काव और diffraction बनाने और आपको पता होगा diffraction की intensity keep on decreasing with the increasing value of n keep on decreasing with the increasing value of n पहला maxima के minima कितने angle पे lambda by a पे angle के साथ variation बनाना है और पहला maxima कितने angle पे 3 by 2 lambda by a पे और फिर minima कितने पे हो गया 2 lambda by a पे यह ऐसे keep on चलता रहेगा अगे झालता रहेगा हावी नजरे कहां पे हैं बहुत तेज हो रहे है लेको सबको पता है न मिराज transformation है आगे आजाओ नहीं तो भटक जाओगे तुमारी नजरे यह टी आई यार करती हुई कोशन पर आओ पता है कौन से कैमल पर दे तुमारी नजरे ने विच आफ दी फॉलिंग फेनामेना इस रहा है यह कौन सा वर्ड है भाई डैस इन्वाल इन दी फॉर्मिशन आफ मेराज इन दी डिजर्ट्स रिफ्रेक्शन टी आई यार डिस्पर्जन रिफ्रेक्शन टी आई यार अरे सबको पता है रिफ्रेक्शन आं टी आई यार रिफ्रेक्शन टी आई यार रिफ्रेक्शन टी आई यार डैवर आट डेप्थ 12 मिटर इंसाइड इस कोई बात नहीं दे रख्खे सीजी स्काई कि ना कौन ओफ सेमी वर्टिकल एंगल मतलब क्या कहना चाहते हो एक डाइवर है बारा मिटर की डेप्थ पे है बारा मिटर की डेप्थ पे है अच्छा यहां पड़ा हुए और इसका refractive index 4 by 3 है तो यह कौन से जो देख रहा है सेमी वर्टिकल एंगल यह एंगल बताना है सबको पता है IC पर देख सकते है IC भी देख सकते है साइन IC निकालने 1 by मू के बराबर हुथते है साइन IC is equal to मू है 4 by 3 तो यह 3 by 4 हो जेगा IC will be साइन इनवर्स 3 by 4 is there any option with sin inverse 3 by 4 yes there is an option sin inverse 3 by 4 sin inverse 3 by 4 in an optical fiber if N1 and N2 are the reflective index of core and cladding then which of the following relation are correct किसका refractive index बड़ा होते है core का यह cladding का core का यह cladding का refractive index किसका बड़ा है N1 बड़ा या N2 बड़ा है बराबर तो है नहीं क्योंकि TIR नहीं होगा अब कोर का बड़ा होना चाहिए क्योंकि कोर से cladding में light जाती है कोर से cladding में light जाती है ग्राफ के ऊपर वीडियो अल्रेडी चैनल पे है कोर का refractive index बड़ा होते है कोर का N1 N2 से बड़ा है क्या क्याना चाहते है थोड़ी अंगरी जी में समझते है अगरी जी में आपको फिर बोला था एक साइन आई सी का फॉर्मल आपको यह याद करना है अगर कोई दूसरे मीडियम में डालते है न इन्होंने बोला पहले पानी में डाल रखा था पानी में डायमंड का जो critical angle था as compared to the water critical angle जो उस liquid में डाला जिसका refractive index ज़्यादा है as compared to water as compared to water तो भाई अगर म्यूवन बड़ेगा अगर म्यूवन बड़ेगा sin ic बड़ेगा म्यूवन बड़ेगा तो sin ic बड़ेगा अगर म्यूवन बड़ेगा तो sin ic बड़ेगा that means it will increase मेरे साफ से तो increase होना चाहिए so let me check the answers first let me check the answers first पहले का answer refraction and TIR बिल्कुल correct sin inverse 3 by 4 बिल्कुल correct third part and we have n1 greater than n2 and fourth part increases बोली दिया था fourth part increases fourth part increases अब अगले part में क्या लिखा हुए calculation तो अगले question की देखके बड़े ब्यानक सी लग रही है the following figure shows a cross sectional of a light pipe made up of glass fiber of refractive index 1.68 the outer covering of pipe is made up of material of refractive index 1.44 what is the range of angle of incident race with the principal axis of pipe for the following phenomena to occur TIR करना है ना TIR के लिए critical angle कितना होता है sin IC is equal to mu1 by mu2 bar वले का refractive index 1.44 और अंदर वले का 1.68 mu1 by mu2 होता है ना क्योंकि denser से rarer में जाती है so let me calculate this 0.60 degree 0.60 क्या आंसर है इसका 0.60 बस यह इन्होंने वही solve कर रखा है इन्होंने वही solve कर रखा है 0.60 के बीच में अब यह question के अंदर क्या है अगर यह 60 है तो यह 30 होगा इस diagram को ध्यान से सुनना सुनना नहीं देखना सॉरी यह एंगल 60 चाहिए तो यह एंगल 30 होगा क्योंकि यह 90 है और अगर यह 30 है तो यह वाला फिर से आगया अप्रॉक्सिमेट 60 हो जेगा 60 के बीच में होगा हां बस हो गया सब टाइमिंग बता दो कल का इगनूर करने से क्या होगा मजा आएगा मुझे खुदी नहीं पता तो पर को क्या बता हूं कुछ डिसाइड होगा तभी तो ना अगर मालो कंटेंट परिपेर हो गया तो 10 बजे से नहां तो 11 बजे से बस बात खतम वह तो मेरे पे अना यार मेरको नीन तो मेरको भी आती है इंशान तो मैं भी हूं अब कंटेंट परिपेर करूंगा बैटके कोर्सन सेलेक करूगा तुमार इसका टेलीगराम पर चाहिए क्या वह चालो खतम हो गया समाप्त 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 सर एंसर है तो मैंने क्या कर रहा है कि अरे यह दो लिखा तो हुआ है कि तुम लोग सच में कमाल हो याद कि नो पीडियेफ चलो फिर भी दे देंगे चलो फ्री में वो भी समझ रहे हो ना थांक्यू सो मच कमेंट करना ना बूलना कमेंट करना तुमारी जिम्मेवारी है कर दिये फटावट से कमेंट